अगले सवाल में ये संख्या दी हुई है, इसका अनुक्रमानुपाती पूछा गया है। तो तीन बटे दस प्लस आठ बटे पंद्रह, एलसीएम कितना आ गया? तीस। तो तीन दसावन तीस, दस तीन तीस और तीन तुरका नौ, प्लस पंद्रह दूनी तीस और आठ दूनी सोलह, सोलह नौ कितने हो गए? पच्चीस बटे तीस, पचम पच्चीस, पाँच छक्का तीस, ये आ गया पाँच बटे छः। अब पाँच बटे छः को हम उल्टा कर देंगे, छः बटे पाँच, ये अनुक्रमानुपाती होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक बाग जिसकी लंबाई तीस मीटर और चौड़ाई बीस मीटर है, बाहरी बाहर चारों बाकी बाहर चारों ओर ढाई मीटर चौड़ा रास्ता है, रास्ते का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। बड़ी इजी, देखिए ये सिस्टम है बाग का और ये इसका रहा रास्ता। अब रास्ता ढाई मीटर इधर है और ढाई मीटर इधर है, ढाई मीटर इधर है और ढाई मीटर इधर, यानी ये पाँच मीटर बढ़ रही है, ढाई इधर बढ़ रही, ढाई इधर बढ़ रही, पाँच मीटर लंबाई बढ़ रही है, तो लंबाई कितनी हो गई? तीस मीटर की जगह पर हो गई पैंतीस मीटर, और ढाई इधर बढ़ रही, ढाई इधर बढ़ रही, पाँच मीटर बढ़ रही है चौड़ाई, तो ये पाँच की जगह पर बीस की जगह हो गई पच्चीस। अब देखिए ये पूरे रास्ते सहित क्षेत्रफल क्या है? पैंतीस गुणे पच्चीस माइनस तीस गुणे बीस, बस आंसर हो जाएगा। अब सीख लीजिए ट्रिक से, कभी भी इसको क्या करेंगे, तीस गुणे बीस, बीस तीन साठ कितने हो गए? छः सौ, ठीक। इसके बाद हम जो चौड़ा रास्ता है उसका दो गुना करेंगे, रास्ते का दो गुना, ढाई का दो गुना होता है पाँच, तो हम ये कर देंगे पाँच का मतलब तीस के बारे में हो गया पैंतीस गुणे, ठीक है, यहाँ तीस का कितना हो गया पैंतीस कर दिया, और रास्ते का दो गुना इसमें जोड़ देंगे चौड़ाई में, तो ये बीस का हो गया पच्चीस, पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस, तो हासिल लगा हो गया पाँच, और पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस पाँच हासिल लगा बारह, अब पच्चीस तिया पचहत्तर, ये बारह में जोड़ दिया हासिल हो गया सतासी, ठीक है। अब इसको क्या करेंगे, घटा देंगे हम, तो ये हो गया पाँच सात दो सौ पचहत्तर वर्ग मीटर जो है वो क्या है, रास्ते का क्षेत्रफल आ गया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक वर्गाकार खेत खेल खेल का मैदान जिसकी लंबाई पचास मीटर और उसके चारों ओर, जिसकी लंबाई नहीं वर्गाकार है तो लंबाई जितनी होगी उतनी चौड़ाई होगी, तो भुजा पचास मीटर लिखना चाहिए। उसके चारों ओर ढाई मीटर चौड़ा रास्ता है, रास्ता अंदर है। अब ये वर्गाकार बाग है, इसके अंदर ये रास्ता है, तो हम क्या करेंगे, अंदर वाला क्षेत्रफल घटा देंगे पूरे बार बार क्षेत्र में से फल में से, तो वही ट्रिक है। इस बार थोड़ा सा सिस्टम बदल जाएगा। क्या बदल रहा है देखिए, ये कित, कितना है पचास, तो पचास का होता है वर्ग पच्चीस सौ। और अब इसमें कितना जुड़ जाएगा, रास्ते का दो गुना ढाई है, ढाई का पाँच पचपन हो जाएगा, तो यहाँ हो जाएगा पचास की जगह पर कितना हो जाएगा, पचपन। पचपन हो गया। अब सब पचपन का हम वर्ग कैसे करेंगे, ये भी ट्रिक देख लीजिए। इस वाले पाँच का वर्ग कितना होता है, पच्चीस, यहाँ रख लिया। अब ये वाला जो पाँच है इसके बाद में कौन सी संख्या आती है, छः, छः का इसमें गुणा कर दिया, छः पंचे तीस, ये संख्या जिन संख्याओं के अंत में पच्चीस होता है उनका ऐसे ही वर्ग किया जाता है। अब घटा दीजिए पच्चीस और यहाँ से एक दाई लिया हूँ दस दशमलव पाँच के पाँच, पाँच सौ पच्चीस वर्ग मीटर रास्ते का क्षेत्रफल है। अगला है, एक गाय एक खूंटी से बंधी है, यदि रस्सी की लंबाई सात मीटर हो तो कितने क्षेत्रफल की घास चर लेगी। ऐसे तो घास चरेगी, अगर यहाँ बंधी है तो चारों तरफ बराबर ही चरेगी, तो ये हो गया वृत्त, और ये रस्सी है सात मीटर लंबी, तो इसका मतलब आर त्रिज्या हो गई सात। वृत्त का क्षेत्रफल का सूत्र लगा देंगे। वृत्त का क्षेत्रफल होता है पाई आर स्क्वायर, मतलब बाईस बटे सात गुणे सात गुणे सात, एक सात से सात कट गए, तो आंसर कितना आ गया, सात दूनी चौदह, सात दूनी चौदह, एक पंद्रह, एक सौ चौवन वर्ग सेंटीमीटर क्षेत्रफल की घास चर लेगी वो गाय। अगला है, अब देखिए यहाँ पर किस दर से कोई धनराशि बारह वर्ष में स्वयं की दोगुनी हो जाएगी। ठीक है, अब यहाँ पर क्या होता है, सौ और गुणे गुना, कितना गुना होता है बटे समय, ये सूत्र इसकी ट्रिक होती है। अब गुना क्या है, अगर दो गुनी होगी तो इसका मतलब एक पहले थी दो हो गई, तो कितना हो गया, एक एक गुनी तो बड़ी है। ठीक है, तो फिर इसको संशोधित कर लीजिए, नहीं तो भूल जाओगे सब ट्रिक को। दोबारा देखिए, सवाल कैसे लगाएंगे, गुना माइनस वन, गुना माइनस वन और गुणे सौ बटे समय। ठीक, अब गुना कितना है, दो माइनस वन गुणे सौ बटे समय है बारह। ठीक है, समय कितना है बारह, तो अब इसको काट दीजिए बारह से, चार तिया बारह और चार पच्चीस सौ, यहाँ दो में से एक गया एक, एक का गुणा अगर पच्चीस में करेंगे तो पच्चीस ही रहेंगे, तो हमारा आंसर आ गया पच्चीस बटे तीन प्रतिशत। ठीक है, पच्चीस बटे तीन प्रतिशत। चाहो तो इसको काट लीजिए, तीन अट्ठे चौबीस, तो ये हमारा आ जाएगा आठ सही एक बटा तीन परसेंट। ठीक है, ये हो गया। तो ये मैथ के कुछ सवाल रहे, कंप्लीट किए। फिर मिलते हैं किसी अगले चुनिंदा टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।